सो, बात करेंगे प्रोमिसेस के बारे में। प्रोमिसेस के स्टार्ट करने से पहले एक बार और मैं यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हैं कॉल बैक में वो रिपीट कर लेता हूँ। पहली चीज़ तो ये कि कॉल बैक हेल, एक कॉल बैक के अंदर दूसरा कॉल बैक, कॉल बैक के अंदर अगेन कॉल बैक, इसके अंदर अगेन कॉल बैक, तो हम इसको बोल रहे हैं कॉल बैक हेल। तो एक तो ये इशू है पिरामिड ऑफ डूम। दूसरी चीज़ ये कि मुझे इसमें एरर हैंडलिंग में थोड़ा सा इशू है। एरर हैंडलिंग कैसे होगी? अगर यूजर्स मुझे नहीं मिले, हो सकता है कि यूज़र को फाइंड करने में कोई एरर आ जाए, तो एरर कैसे आप रिजॉल्व करोगे? कॉल बैक है, कॉल बैक को आपने डेटा पास किया, अगर एरर आता है कोई तो, तो जब आप एरर हैंडलिंग के लिए जब अगर कोई एरर आता है तो हम जनरली जो कॉल बैक का एक पैटर्न होता है उसमें एरर पहले देते हैं, डेटा बाद में। तो हम इसको एरर ऑब्जेक्ट देंगे, अगर एरर नहीं है तो हमने इसको पास कर दिया नल, क्योंकि कोई एरर नहीं था, राइट। सेम तरीके से हम बाकी के कॉल बैक्स को भी पास करेंगे, अगर रिपोजिटरीज नहीं आया तो हम एरर देंगे, नहीं तो नल। अगर इसमें एरर होता तो हमने यहाँ पे लिखा इफ एरर, है ना, अगर कोई एरर आ गया तो उस केस में एरर ऑब्जेक्ट यहाँ पे होगा, रिपोजिटरी नल हो जाएगा। सेम तरीके से अगर मैं ब्रांचेस दे रहा हूँ तो अगर एरर नहीं है तो नल, और एरर है तो फिर एरर एंड नल डेटा। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, यूजर्स ऑब्जेक्ट आए मेरे पास, तो ये जो कॉल बैक होगा ये दो आर्ग्यूमेंट सेंड करेगा, दो आर्ग्यूमेंट मुझे मिलने वाले, एक तो एरर ऑब्जेक्ट, दूसरा यूजर ऑब्जेक्ट। तो यूजर से हमने डेटा रीड कर लिया, उस वाले कॉल बैक में भी अगेन एरर ऑब्जेक्ट आएगा एंड देन रिपोजिटरीज, ब्रांचेस में भी again error object and branches. Error handling कैसे करेंगे हम, यहाँ पे हम कंडीशंस लगाएंगे कि इफ एरर, अगर एरर है तो क्या करना है, अगर एरर नहीं है तो एल्स में ये वाला पार्ट चला जाएगा लाइक दिस, राइट। अब अगेन यहाँ पे एक एरर है तो ये वाला पार्ट जाएगा इफ एरर, अगर एरर है तो मुझे क्या करना है वो आप यहाँ पे बताओगे, राइट। एल्स अगर एरर नहीं है तो आप रिपोजिटरीज को फैच करोगे। यहाँ पे आप अपना हैंडलिंग का कोड लिखोगे कि यार एरर को कैसे हैंडल करना है, राइट। इसके बाद यहाँ पे जो ब्रांचेस हम फैच कर रहे हैं, ब्रांचेस फैच करने में भी हमको यहाँ पे एरर हैंडल करनी पड़ेगी। इफ एरर, अगर एरर है तो, अगर एरर है तो क्या करना है, तो आप उसको प्रिंट करोगे या फिर एरर को हैंडल करोगे। एल्स अगर एरर नहीं है तो क्या करोगे आप, तो आप यहाँ पे लगा रहे हो कंसोल डॉट लॉग, राइट। तो अगेन आप देख रहे हो थोड़ा सा और हैवी हो गया code in case of call back. तो error handling is not easy. और पिरामिड ऑफ डूम जो कि प्रॉब्लम है कॉल बैक हेल, इसको हम रिजॉल्व करेंगे प्रॉमिस से। कैसे करेंगे आगे देखेंगे। उससे पहले कंट्रोल एंड ट्रस्ट की बात करते हैं। बेसिकली हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं, हम ये जो कॉल बैक फंक्शन है ये गेट यूजर्स मेथड को दे रहे हैं, और ये मेथड किसने बनाया नहीं पता हमें। हो सकता है कि ये मेथड थर्ड पार्टी मेथड हो, किसी और आपके डेवलपर ने बनाया हो, किसी और डेवलपर ने, और उसको आपने कॉल बैक दे दिया। तो हम इस गेट यूजर्स नाम का जो फंक्शन है इस पर हम ट्रस्ट नहीं कर सकते कि ये जो कॉल बैक है ये कॉल बैक डेटा आने पे कॉल होगा या नहीं होगा, राइट। या फिर ये कॉल तो हो रहा है लेकिन कहीं दो बार तो कॉल नहीं हो रहा। अगर इसने दो बार कॉल कर दिया तो क्या होगा, कंसोल पे आपको रिजल्ट देखने मिलेगा अभी, एक मिनट ना। यहाँ पे जैसे ही मेरे पास यूजर्स आते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा console dot log done users, वापस से रिपोजिटरी में भी कर लेते हैं console dot log done repositories and then यहाँ पे हम कर लेते हैं एल्स में console dot log done branches right तो बेसिकली मैंने क्या किया, सिर्फ मैंने नहीं, मतलब जो थर्ड पार्टी यूजर जिसने वो फंक्शन बनाया था उसने क्या कर दिया, इस कॉल बैक को दो बार कॉल कर दिया। जब उसने दो बार कॉल किया तो आप देखो क्या होने वाला है। दो बार यूजर्स आए मेरे पास, दो बार रिपोजिटरीज आए एंड दो बार मेरे पास ब्रांचेस आए, ठीक है। सिर्फ एक जो कॉल बैक था उसको दो बार कॉल करने से हर एक फंक्शन दो दो बार कॉल होने लगा, क्योंकि इस पर वो डिपेंडेंट था, राइट। अगर इसने उसको तीन बार कॉल कर दिया, गलती है किसी से भी हो जाती है, तो तीन बार यूजर्स आए, तीन बार रिपोजिटरीज आए, तीन बार ब्रांचेस आए। जबकि आपको अगर नहीं पता है कि गेट यूजर के अंदर क्या कोड लिखा है तो आप इस कोड को डीबग करके परेशान हो जाओगे कि यार मैंने तो एक ही बार कॉल किया, मैंने तो एक ही बार दिया है यहाँ पे एक फंक्शन, बट वो तीन बार कैसे कॉल हो रहा है, क्योंकि आपको नहीं पता कि गेट यूजर फंक्शन के अंदर क्या लिखा है। और गेट यूजर के अंदर लिखा था तीन बार कॉल कर दो, गलती है, हो सकती है किसी से भी हो गई हो। तो ये एक इशू है जो हम ट्रस्ट नहीं कर सकते किसी और फंक्शन पे, जब हम उसको अपना फंक्शन पास कर रहे हो वो उसको कॉल कर रहा है तो हम उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते कि यार उसने सही से कॉल किया या नहीं किया। हो सकता है इसने एक भी बार कॉल नहीं किया और हमारे पास वो फंक्शन नहीं है, वो तो थर्ड पार्टी पैकेज था, हमको नहीं पता वो कहाँ से आया। अब हम अपने चेक कोड को चेक कर रहे हैं, मैंने तो सबको सही से ही लिखा, फिर डेटा क्यों नहीं आ रहा और एरर भी नहीं आ रहा। अगर आप यहाँ पे लिखोगे console dot console dot error और एरर को हमने प्रिंट किया तो आप देखोगे ना तो एरर आएगा ना तो रिस्पॉन्स आएगा। तो फिर इशू क्या है? इशू ये है कि जिस फंक्शन पे आप ट्रस्ट कर रहे थे उस फंक्शन ने फंक्शन को कॉल ही नहीं किया आपके कॉल बैक को। तो ये एक इशू है कि हम किसी थर्ड पार्टी फंक्शन पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं इसमें, ठीक है, क्योंकि गलती है, हो सकती है। तो उसको मैं वापस से सही कर देता हूँ, call back error and and users users, right. तो ये भी प्रॉपर चल रहा है, बट अगेन ट्रस्ट मैं नहीं कर सकता कि ये जो गेट यूजर्स है ये उसको प्रॉपर से हैंडल करेगा, right. Error is not defined, basically यहाँ पे आएगा नल लाइक दिस, ठीक है। तो तीन इश्यूज मैंने यहाँ पे देखे। एक तो हम अपना जो कंट्रोल है वो किसी और फंक्शन को पास कर रहे हैं, हम उस फंक्शन पे ट्रस्ट नहीं कर सकते कि उसने एक बार कॉल किया, दो बार किया, तीन बार किया, कुछ भी कर सकता हूँ इंटरनली, गलती हो सकती है उस फंक्शन की, क्योंकि वो फंक्शन किसी ने लिखा हुआ है, तो हम उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते, पहला चीज़। दूसरा चीज़ है कॉल बैक हेल। कॉल बैक के अंदर कॉल बैक आप, आप यहाँ पे मतलब एक फ्लो को आप देख के समझ नहीं सकते कि क्या हो रहा है कोड में, ठीक है। अगर मैंने प्रॉपर वेरिएबल नेमिंग नहीं रखा, प्रॉपर फंक्शन के नेम नहीं, तो आप समझ नहीं पाओगे क्या हो रहा है, कितने सारे कर्ली ब्रैकेट्स हैं यहाँ पे, बहुत सारा मतलब कोड हॉच पॉच है। टेस्टिंग में बहुत ज़्यादा इश्यूज आएंगे, टेस्ट नहीं कर पाएंगे आप, यूनिट टेस्ट केसेस लिखना आसान नहीं होगा इस कोड के लिए।
और तीसरी चीज़ जो कि है कॉल बैक हेल और कंट्रोल और एरर हैंडलिंग ठीक है, ये कुछ इश्यूज़ हैं जो हमने देखे कॉल बैक के साथ। इसको हम प्रॉमिस ऑब्जेक्ट के साथ कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, इस पे बात करते हैं। प्रॉमिस ऑब्जेक्ट क्या होता है, इस पे बात करेंगे, बट इस वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में डायरेक्टली मैं स्टार्ट करूंगा प्रॉमिस ऑब्जेक्ट क्या है and how to use promise objects.